हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, राधे राधे। तो आज की वीडियो में आप लोगों के साथ क्या शेयर करेंगे वो आप लोग देख लीजिए। सुबह से ही आज की वीडियो से शुरू किया है, मतलब एकदम मॉर्निंग से, जैसे बच्चों का स्कूल, टिफिन, हस्बैंड का ऑफिस, किस तरह से सारे काम निपटाते हैं और किस तरह से मैनेज करते हैं। तो आज आप लोगों को आज आप लोगों के साथ ये वाली वीडियो शेयर कर रहे हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज हमने क्या क्या किया है।
सो फ्रेंड, अभी सुबह के साढ़े पाँच बजे हैं, घड़ी में आप देख सकते हैं। तो साढ़े पाँच बजे छः बजे से हमारी मॉर्निंग की शुरुआत हो जाती है, जब बच्चों का स्कूल होता है, लंच ले जाना होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बाहर कितना ज़्यादा अभी अंधेरा है, हल्का हल्का उजाला हो रखा है। जैसे ठंड की रात में साढ़े पाँच बजे छः बजे बहुत ज़्यादा अंधेरा होता था, लेकिन अब छः बजे एकदम से उजाला हो जाता है और सब कुछ दिखाई देने लगता है। चिड़िया भी चूँ चूँ चा चा कर रही हैं। तो सुबह का सबसे पहला काम होता है बर्तन लगाने का और ये टोकरी खाली करने का। तो यहाँ पे सारे बर्तन जैसे जो काम के नहीं है इस टाइम के, तो उनको हम यहाँ पे लगा देंगे, जैसे चौका बेलना और जिसमें जिस थाली में हम आटा गूँथते हैं वो वाली थाली, सब कुछ निकाल लेंगे, क्योंकि अभी लंच के लिए हमें आटा गूँथना होगा। और चाय के बर्तन निकाल लेंगे, चाय वगैरह बनाना होगा, बाकी के सारे बर्तन हम लगा देंगे। और सुबह का सबसे पहला काम यही होता है हमारा किचन में आने के बाद। तो सारे बर्तन को लगा देते हैं और जो हमें बनाना होगा उसको हम धुलेंगे। जैसे सब्जी कट करना रहता है तो हम सिंक के पास ही खड़े होके धुल लेते हैं और गैस पे चाय चढ़ा देते हैं, क्योंकि हस्बैंड को सुबह सुबह ही चाय पीने जाना होता है। तो अभी ये गए हैं मॉर्निंग वॉक पे हस्बैंड, और हम यहाँ पे कर रहे हैं अपना किचन का काम। सुबह के टाइम अगर बच्चों का स्कूल और लंच होता है तो हम टहलने नहीं जाते हैं, या तो फिर और जल्दी उठना होता है। तो यहाँ पे मटर की दाल को धुल के हम कुकर में चढ़ा देंगे। तो मटर की दाल की कचौरियाँ बनाएंगे गोलू के लंच के लिए। और अभी हस्बैंड को ऑफिस जाएंगे, खाना पीना खा के क्या बनेगा कुछ पता नहीं, देखते हैं क्या कहेंगे। तो सबसे पहले मटर के दाल में हमने हल्दी डाल दी है, नमक डाल दिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको रख देंगे। एक सीटी दो सीटी में हमारी दाल बन जाएगी। तो यहाँ पे पानी डाल दिया है, इसमें थो चार आलू डाल देंगे सब्जी बनाने के लिए, क्योंकि लंच बनाना है तो सब्जी और कचौड़ी ले जाएंगे गोलू। तो इसमें हमने चार आलू डाल दिए, बस इसका ढक्कन लगा देंगे और गैस पे चढ़ा देते हैं कुकर को। हमारी दो सीटी में दाल भी बन जाएगी और हमारा आलू जो है साथ साथ में वो भी बॉयल हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने गैस पे चढ़ा दी है, चढ़ा दिया है कुकर, दाल है, आलू है, आपने देख ही लिया है। अब बाहर चलते हैं, सबसे पहले झाड़ू का काम करते हैं।
झाड़ू जो है लग चुकी है। अब हम दाल को खाली कर लेते हैं। दाल हमारी पक चुकी है जब तक हमने झाड़ू लगाया। दाल को इस तरह से एक छलनी में रख देंगे ताकि जो पानी है इसका छन जाए और हमारी दाल ड्राई ड्राई हो जाए। उसके बाद हम दाल को फ्राई भी करेंगे क्योंकि इसमें हमने मसाले और मिर्च वगैरह कुछ भी नहीं डाला तो इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है, सबसे पहले तेल डाल दिया है, जीरा, हरी मिर्च, लहसुन इसमें डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम थोड़ी सी हींग डालेंगे क्योंकि मटर है तो गैस बनाती है, इसकी वजह से हींग डाल दिया है। लहसुन और अदरक हमने खून के रखा है खलबट्टे में, उसको डाल दिया है। इसको अच्छे से फ्राई होने देते हैं। उसके बाद जो दाल हमने रखी है उसको डाल देंगे। तो दाल पकी हुई है और इसमें थोड़े से मसाले ऐड कर देते हैं सबसे पहले तेल में, उसके बाद हम अपनी दाल को डालेंगे। तो यहाँ पे मसाला ऐड कर दिया जो सब्जी में मसाला डालते हैं, और एक अलग सा अलग से मसाला रखते हैं जो कि हम डालते हैं, सब्जी हो चाहे जो हो, आलू का पराठा बनाए या फिर दाल का पराठा। तो यहाँ पे हमारी दाल अच्छे से भुन चुकी है, दाल को हम खाली कर लेते हैं। इसी कढ़ाई में अब हम सब्जी बना लेंगे। तो सब्जी बनाने के लिए वही कढ़ाई यूज किया है। सबसे पहले तेल डाल दिया है कढ़ाई में और इसमें डाल दिया है हरी मिर्च, जीरा, कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ता जो कि हमारे गार्डन में है, हमने लगाया है बाहर। और थोड़ी सी हींग डाल दी है ताकि अच्छी सी खुशबू आ जाए। हल्दी डाल दिया है तेल में। अब दो टमाटर कटे हुए टमाटर डाल देंगे। तो सिर्फ और सिर्फ आलू की सब्जी बना रहे हैं। नमक डाल दिया है ताकि टमाटर हमारे अच्छे से गल जाए। साथ ही साथ इसमें मसाले डाल देंगे। तो वही सब मसाले हैं जो हमारे मसालेदानी में रहते हैं, हल्दी, धनिया। और हमारा मसाला इतने में पक चुका है। थोड़ा सा दो चम्मच के करीब पानी डाल देते हैं ताकि हमारे मसाले जले नहीं। अब जो हमने कट करके आलू रखे हैं, ये बॉयल्ड आलू हैं जो हमने दाल के साथ बॉयल किया था। इसको छील के अच्छे से चक्कू से कट कर लिया है। बस इसको अब हम ढक देते हैं, पकती रहेगी। और सुबह के टाइम बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी होता है जब टिफ़िन ले जाना होता है। तो यहाँ पे अब हम कचौड़ियाँ बना लेते हैं। तो दाल भी हमारी ठंडी हो चुकी है। उधर हमारी गैस पे एक तरफ सब्जी पक रही है अभी और दूसरी तरफ हमने कढ़ाई में तेल डाल दिया है। तो सेम इसी तरह कचौड़ियाँ बना लेंगे जैसे हम आलू के पराठे की तरह बनाते हैं। बस इसको बेलेंगे नहीं, हल्का सा बेलेंगे या फिर हाथ से ही आप थोड़ा थोड़ा सा बड़ा कर दीजिए। तो इसको हम बेलन से हल्का सा बेल लेते हैं। उसके बाद इसको कढ़ाई में डाल देते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सुबह के टाइम दो कचौड़ी गोलू ले जाएंगे, दो खा के जाएंगे। तो सिर्फ और सिर्फ चार कचौरियाँ बना रहे हैं, बाकी का बाद में बनाएंगे। तो तेल हमारा गर्म है और इसमें हमने एक दिन पहले टिक्की बनाई थी, तो तेल को हमने छाना नहीं है। अब कचौड़ियाँ बनाएंगे, उसके बाद कढ़ाई को धुलेंगे। तो यहाँ पे हमारी तीन कचौड़ी एक बार में आई है, तो तीनों कचौड़ी की डाल देंगे। इधर हमारी आलू की सब्जी देख लेते हैं, एकदम अच्छे से पक चुकी है और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, महक। और ऊपर से डाल देते हैं हरी धनिया की पत्ती। तो हमारी कचौड़ी भी तैयार हो चुकी है। सब्जी भी प्लेट लगा देते हैं, यानी टिफिन लगा देते हैं। सिर्फ और सिर्फ गोलू स्कूल जाते हैं। तो यहाँ पे टिफिन में इनके डाल दिया है दो कचौड़ियाँ गर्मा गर्म और ऊपर से है आलू की सब्जी। बस टिफिन बंद कर देते हैं। तो देखिए ये इनको चले स्कूल को भाई आज।
तो इनका परीक्षा चल रहा है, लेकिन गौरी की अभी नहीं परीक्षा हो रही है, तो गौरी घर पे ही रहती है, इनका ऑफलाइन पेपर होता है। तो इनके पापा इनको छोड़ने जाते हैं और साथ में गौरी छोड़ने बाहर तक गई है और इनके पापा छोड़ के सड़क तक आते हैं, क्योंकि रोड पे काफ़ी ज़्यादा बस और गाड़ी आती रहती हैं।
कैसे?
ऐसे सिंचन करता है।
चल लगाओ, जल्दी लगाना हो तो, नहीं तो हम लगा ले भैया, तुम्हारे इंतजार में हमारा काम पड़ा रह जाएगा। तुम खेल रही हो, काम तो कर ही नहीं रही हो और करने भी नहीं दे रहे हो। हमें भी देर हो रहा है, अभी पापा की ड्यूटी हो जा, जाने का टाइम हो रहा है।
हमारा पोछा भी लग चुका है, जो कि थोड़ा सा गौरी ने लगाया, थोड़ा हमने। अब हम बना लेते हैं खीर। तो खीर आज हम कुकर में बनाएंगे और वो भी तड़का वाली खीर। तो सबसे पहले घी डाल दिया है, इसमें थोड़े से मसाले, इलायची है, लौंग है और थोड़ा सा तेज़ पत्ता है तो डाल दिया है। उसके बाद इसमें चावल को डाल देंगे, चावल फ्राई हो जाएगा। तो आज पहली बार ये वाली खीर बनाते, बना रहे हैं, नहीं तो हम भगोने में ही खीर बनाते हैं। तो सबसे पहले चावल को फ्राई कर लेंगे, उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है एक कटोरी, और साथ ही चीनी डाल देंगे और इसको एक सीटी आने तक वेट करेंगे, जैसे हम चावल बनाते हैं उसी तरह से। तो बस चला देते हैं और इसका ढक्कन लगाते देते हैं, तो एक सीटी आ जाएगी। सुबह सुबह जल्दी था तो हमने सोचा चलो आज इस तरह से बनाते हैं। और हस्बैंड का फरमान आया कि आज हमको जल्दी ही ऑफिस निकलना है, तो भाई जब टिफ़िन बन ही रही थी तो हमने सोचा चलो इनका भी फटाफट से पराठा बना देते हैं, उसके बाद ही बाकी के काम करेंगे। तो हस्बैंड बोल रहे थे कि हम कचौड़ी नहीं खाएंगे, ज़्यादा ऑयली हो जाता है, तो उनके लिए गर्मा गर्म पराठे बन रहे हैं। और दूसरी तरफ हमारी खीर भी बन के तैयार है, इसको खोल देते हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। बस इसको अच्छे से मिक्स कर देना है अच्छे से एकदम, ताकि मिल जाए चावल और जो इसमें चीनी है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये आधा लीटर से ज़्यादा और एक लीटर से थोड़ा कम दूध है, मलाई वाला दूध है, एकदम पूरा फुल फैट मलाई है, भैंस का दूध है। अब इसमें हम दूध को डाल देंगे जो हमारा चावल है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक उबाल आने तक वेट करेंगे। उसके बाद इसमें सूखे कटे हुए मेवे डाल, मेवे डाल दीजिए, आपकी खीर बन जाएगी। झटपट बन जाता है, लेकिन इसमें भी टाइम लगता है। मुझे ये वाली खीर अच्छी नहीं लगी, भगोने वाली खीर ज़्यादा अच्छी लगती है। तो यहाँ पे खीर बन के तैयार हो चुकी है, हस्बैंड को खाना लगा दिया है। तो देखिए दो पराठे हैं, खीर है गर्मा गर्म और आलू की सब्जी। सुबह में हमने दाल चावल नहीं बनाया था, बस यही बनाया था। तो सबके लिए खाना यही बना था और हस्बैंड और गोलू के लिए भी बना था। तो अब हम सूखे मेवे डाल देते हैं। सुबह सुबह इनको जल्दी था तो हमने इनको खाना लगा दिया है और खीर में मेवे।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, राधे राधे। सुबह का टाइम है, अभी बज रहे हैं साढ़े दस और बच्चे खा के स्कूल जा चुके हैं। बच्चों में से सिर्फ गोलू स्कूल गया है, गौरी का स्कूल नहीं है। और पास आ जाते हैं थोड़ा सा। तो गौरी का स्कूल नहीं है, गौरी की परीक्षा घर पे ही है, गोलू का स्कूल है, गोलू स्कूल गया हुआ है और हस्बैंड खा के ऑफिस जा चुके हैं। हम भी नहा के अच्छे से तैयार होके आप लोगों के सामने आए हैं। हमने सोचा आज अच्छे से तैयार हो जाते हैं, तो इसलिए हमने अच्छे से तैयार होने का मतलब कि साड़ी पहन ले, तो साड़ी पहन ली है, थोड़ा सा लाइनर लगा लिया है बस, और रोज का वही वाला मेकअप होता है। अभी हमने खाना नहीं खाया है, नहा के आए, पूजा किया, चाय पी और अभी खाना खाएंगे बारह बजे।
उसके पहले जो हमने काम किया था मतलब बर्तन वगैरह ढेर सारे हो गए थे तो उन सबको धुला, सब कुछ रखा। और उसके बाद हमारा जो काम होता है, थोड़ी देर मोबाइल चलाया। सो फ्रेंड आज की इस वीडियो का यहीं पे करेंगे एंड। आप लोगों से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। हमारा खाना पीना हो चुका है, अब नया ब्लॉग शुरू करेंगे शाम से, अगर कुछ होगा शेयर करने को तो, नहीं तो फिर नेक्स्ट ब्लॉग में मिलेंगे आप लोगों से। तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं फिर, बाय बाय।